sholay देखकर मत खाएगा धोखा, हेमा मालिनी ने नहीं दिखाए थे बसंती बनकर तब। इस महिला ने बचाई थी बच्ची की जान। 1975 में रमेश सिप्पी के डायरेक्शन में बनी sholay में हेमा मालिनी की बॉडी डबल ने बसंती के एक्शन सीन को किया था। रमेश सिप्पी के डायरेक्शन में बनी sholay ने सभी का दिल जीत लिया था। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर शानदार कमाई की थी। फिल्म में अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, हेमा मालिनी और जया बच्चन लीड और संजीव कुमार रोल में नजर आए थे। इस फिल्म में हेमा मालिनी ने बस्ती का किरदार निभाया था। फिल्म में हेमा मालिनी जबरदस्त स्टंट करती हुई नजर आई थीं। पर क्या आपको पता है वो हेमा मालिनी नहीं बल्कि उनकी बॉडी डबल थी। हेमा मालिनी की जगह सारे स्टंट रेशमा पठान करती नजर आई थीं। एक बार अमिताभ बच्चन के शो कौन बनेगा करोड़पति में हेमा मालिनी, रमेश सिप्पी और रेशमा पठान आए थे, जहां पर सभी ने रेशमा की खूब तारीफ की थी। सोशल मीडिया पर कौन बनेगा करोड़पति का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें अमिताभ बच्चन कहते हैं, sholay में आपने देखा होगा जहां कहीं भी हेमा जी कभी घोड़ों के पास, कभी गुलाटी खा रही हैं, कभी इधर जा रही हैं। उनकी जगह रेशमा जी थी। रमेश सिप्पी बताते हैं कि एक शॉट में इन्होंने इतना डेंजरस शॉट दिया। एक जगह से घोड़ी आ रही है, ये बच्ची को रास्ते से उठाकर घूम जाती हैं और घोड़ी निकल जाती है। बहुत ही शानदार शॉट था। इस वीडियो पर लोग ढेर सारे कमेंट कर रहे हैं। एक यूज़र ने लिखा, माशाअल्लाह बहुत खूब। वहीं दूसरे ने लिखा, और इन्हें अच्छी फीस नहीं मिलती है। वहीं एक को लगा कि हेमा मालिनी ने उनकी तारीफ नहीं की। उन्होंने लिखा, हेमा ने उनकी तारीफ नहीं की। इस वीडियो को हजारों लोग देख चुके हैं और खूब शेयर भी कर रहे हैं। बता दें, रेशमा पठान ने 14 साल की उम्र से घुड़सवारी समेत कई ऐसी चीजें करना शुरू कर दिया था।